हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक यूनिक तरह का Project बनाने वाले हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं Paper spinner, जो कि candle पावर्ड होगा या फिर आप कह सकते हैं यह बिल्कुल ही फ्री एनर्जी होगा। और दोस्तों आप भी इसे अपने घर पे इजीली ट्राई कर सकते हैं और इस Project को बना सकते हैं। और दोस्तों ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और इंटरेस्टिंग चीज़ है, तो आप लोगों का भी मन लगेगा इसको बनाने में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए और आपको ये Paper spinner बनाना सिखाते हैं।
सो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे दो पेपर ले लिए हैं, आप देख सकते हैं। और आप चाहें तो एक ही पेपर यूज़ कर सकते हैं। एक spinner बनाने के लिए एक पेपर यूज़ करें। और ये पेपर थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए। और उसके बाद में हमें एक डिवाइडर लेकर इसमें एक छोटा सा सर्कल बनाना होगा। और सर्कल बनाने के बाद में दोस्तों इस, इसे हम थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं। आपको दिखाने के लिए हमने यहाँ पे मार्कर से इसको थोड़ा सा डार्क कर दिया है, आप देख सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग आपका जो सर्कल है वो छोटा या बड़ा कर सकते हैं। और इसको हमें कट कर लेना होगा। और ये पेपर हमने कट कर लिया है। यहाँ पे दोनों पेपर हैं, दोनों पे हम काम कर रहे हैं। और दोस्तों उसके बाद में हमें जो स्प्रिंग टाइप में, spinner टाइप में हमें बनाना होगा। और इसकी चौड़ाई आपको सेम ही रखनी है, ज़्यादा मोटा या पतला नहीं करना है। और इसमें तीन से चार हमें और छोटे-छोटे जो स्पिनिंग स्ट्रक्चर होते हैं वो बनाने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमें बनाना है। और यहाँ पे लगभग तीन से चार हो गए हैं। तो अब हमें इसे जो कट करना है, आपको भी इसी तरह से चक्री टाइप में बना लेना है। तो चलिए जल्दी से हम कट करके दिखाते हैं आपको। और दोस्तों इसकी जो चौड़ाई है वो कम ज़्यादा ना हो तो बेहतर रहेगा। और दोस्तों ये यहाँ पे कट चुका है। और अब दोस्तों इस, हमें बारी है इसके स्टैंड बनाने की। और दोस्तों उसके बाद में हमने यहाँ पे एक हार्ड बोर्ड ले लिया है और हार्ड बोर्ड को हम यूज़ करेंगे बेस की तरह। और उसके बाद में हमने यहाँ पे एक आयरन वायर लिया हुआ है। आप यहाँ पे एल्युमिनियम वायर या कॉपर वायर भी यूज़ कर सकते हैं, बस उसकी जो ऊपर का हिस्सा हो, हो वो थोड़ा नुकीला हो। और दोस्तों उसके बाद में जो हमने पेपर कट किया है उसकी आप लंबाई नाप लें और लंबाई से लगभग चार से छः इंच आपको बड़ा ये जो वायर है वो लेना होगा। और दोस्तों ये पेपर हार्ड होना चाहिए। अगर आपका पेपर ये थोड़ा सा पतला होगा तो आपका ये जो spinner है अच्छे से काम नहीं करेगा और जलने के भी पूरे चांसेस रहेंगे, क्योंकि दोस्तों इसके नीचे हमें दिया या मोमबत्ती रखना है अभी। और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने वायर के नीचे जो है एक स्टैंड टाइप का बनाया हुआ है, जिससे कि ये जो हमने हार्ड बोर्ड लिया हुआ है इसमें ये चिपक सके। और इस तरह से आप बना सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पे हमें एक candle होल्डर भी बनाना होगा। तो इस तरह से हमने वायर को ऊपर की ओर उठा दिया है और इसी के अंदर हम candle अपनी जो है रख सकते हैं। इसी के अंदर हम candle लगा सकते हैं और अगर आप दिया यूज़ कर रहे हैं तो इसकी ज़रूरत नहीं होगी। तो हमने यहाँ पे दो तैयार कर लिए हैं और यहाँ पे सेलो टेप से ही इसको हम इस तरह से फिक्स कर देंगे बेस में, जिससे कि ये एक जगह स्टेबल हो जाए और इधर उधर हिले नहीं। और उसके बाद में हमने जो स्ट्रक्चर, जो पेपर कट किया है इसके ऊपर रख देंगे। और दोस्तों ध्यान रहे, ये जो वायर का ऊपर का हिस्सा टॉप है वो एकदम नुकीला होना चाहिए, बिल्कुल सुई की तरह, जिस तरह से निडल होती है उसी तरह से होना चाहिए, वरना आपका जो पेपर है वो बार बार नीचे गिरेगा और जल जाएगा। इससे आप ध्यान दें कि आपका जो वायर का हिस्सा ऊपरी है वो थोड़ा सा नुकीला ज़्यादा हो। और उसके बाद में दिया या मोमबत्ती इस तरह से नीचे रखते ही हमारा जो spinner हमने बनाया है वो रोटेट करना शुरू कर देगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट वर्क करता है और आप भी इसे अपने घर पे बना सकते हैं। और चलिए दोस्तों, अब आपको दिखाते हैं ये जो दूसरा वाला अभी रुका हुआ है उसको भी किस तरह से हम चलाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम मोमबत्ती का यूज़ करेंगे, एक में मोमबत्ती और दूसरे में दिया हमने यूज़ किया है। दिया या मोमबत्ती दूरी पे ही रखना होगा क्योंकि इसकी हीट से जो कागज़ है, पेपर है, वो जलने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और इसे शेयर कर दें। और ऐसी इंटरेस्टिंग videos देखने के लिए अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तब तक मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।